हाय फ्रेंड्स, एक बार फिर स्वागत है आपका अपने इस चैनल iti knowledge में। आज हम इलेक्ट्रिकल के टॉप 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस देखने वाले हैं, जो कि iti में होने वाले प्रशिक्षण अधिकारी की भर्ती एवं अन्य इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा क्षति का कारण बनता है? पहला ऑप्शन है धातु घटकों को जलाने से निकला धुआं, दूसरा ऑप्शन है बैटरी रसायन, तीसरा ऑप्शन है पुराना लेड आधारित सोल्डर, चौथा ऑप्शन है ये सभी। तो हमें पता है कि ये सभी ऑप्शन ही क्षति का कारण बनते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्राथमिक चिकित्सा का उद्देश्य क्या है? पहला ऑप्शन है जीवन की रक्षा, दूसरा ऑप्शन है क्षति रोकना, तीसरा ऑप्शन है स्वास्थ्य लाभ को बढ़ाना। तो प्राथमिक चिकित्सा का ये सारे ही उद्देश्य हैं, चाहे वो जीवन की रक्षा हो या क्षति को रोकना या स्वास्थ्य लाभ को बढ़ाना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्राथमिक चिकित्सा देने में एबीसी क्या है? यदि हमें फर्स्ट एड या प्राथमिक चिकित्सा किसी को देनी है तो उसमें हमें एबीसी रूल्स फॉलो करना होता है। तो इसका फुल फॉर्म हमें पता होना चाहिए। इसका फुल फॉर्म होता है airway, breathing and circulation. Air airway का मतलब होता है श्वसन नली की जांच करना, जिससे एयर को अंदर जाने में सहायता मिले। ब्रीदिंग का मतलब होता है कि हमें उसके सांस लेने की नली की जांच करना। एंड सर्कुलेशन का मतलब होता है कि उसमें होने वाले ब्लड सर्कुलेशन की हमें सर्वप्रथम जांच करनी चाहिए। इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि यदि हमें किसी को प्राथमिक चिकित्सा देनी होती है तो हमें एबीसी रूल्स का फॉलो करना चाहिए, यानी कि एयरवे, ब्रीदिंग एंड सर्कुलेशन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बिजली के उपकरणों में निम्नलिखित में से कौन सी श्रेणी की आग लगती है? तो ये हमें पता होना चाहिए कि जो बिजली के उपकरणों में आग लगती है वो किस श्रेणी में आती है। तो यहाँ पर हम आग की श्रेणी जान लेते हैं। जो श्रेणी ए में आग लगती है वह जैसे कठोर पदार्थ जैसे कि लकड़ी, कोयला, कागज इत्यादि में जो आग लगती है वह क्लास ए श्रेणी में आती है। क्लास बी जैसे लिक्विड मटेरियल्स में जो आग लगती है, चाहे वो पेट्रोलियम पदार्थ हो जैसे डीजल, पेट्रोल, केरोसिन, ये आग श्रेणी बी के अंतर्गत आती है। श्रेणी सी के अंतर्गत यदि किसी गैस में, चाहे वो एलपीजी गैस हो या सीएनजी गैस, इनमें जो आग लगती है वह क्लास सी के अंतर्गत आती है। और यदि हम बात करें क्लास डी फायर, जो क्लास डी फायर होती है वो बिजली के उपकरणों में जो आग लगती है वह क्लास डी श्रेणी के अंतर्गत आती है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर क्लास डी श्रेणी की आग नहीं दी गई है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, चित्र में दर्शाए गए हस्त औजार की पहचान करें। जो ये चित्र दिखाई दे रहा है इस टूल्स का हमें नाम बताना है। तो आप देख सकते हैं कि जो ये चित्र में दिखाई दे रहा है यह गिमलेट है या जिमलेट भी इसे हम बोलते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। इसका यूज किसी भी लकड़ी में होल करने के लिए या छेद करने के लिए इसका प्रयोग हम करते हैं। इसका प्रयोग जनरली कारपेंटर में या हम देख सकते हैं electrician में भी जब किसी बोर्ड वगैरह में, लकड़ी के बोर्ड में हम होल करते हैं तो इसका प्रयोग हम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, खाली स्थान की संख्या यह निर्धारित करती है कि कोई पदार्थ सुचालक, कुचालक या अर्धचालक है या नहीं। पहला ऑप्शन है बैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, दूसरा ऑप्शन है इलेक्ट्रॉन्स, तीसरा ऑप्शन है प्रोटॉन्स, चौथा ऑप्शन है न्यूट्रॉन्स। तो हमें पता है कि वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स जो किसी पदार्थ के बाह्य कक्षा में जो मौजूद होते हैं वो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स के अनुसार ही उसका सुचालक, कुचालक या अर्धचालक निर्धारण किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, valence electrons. Next question देखेंगे, नीचे दिया गया चित्र खाली स्थान को प्रदर्शित करता है। जो हमें ये चित्र दिखाई दे रहा है यह हमें बताना है कि यह किसको इंगित करता है। पहला ऑप्शन है प्रत्यावर्ती धारा, दूसरा ऑप्शन है दिष्ट धारा या डायरेक्ट करंट, तीसरा ऑप्शन है इनडायरेक्ट करंट, चौथा ऑप्शन है इलेक्ट्रिक चार्ज। तो हमें पता है कि ये जो चित्र दिखाई दे रहा है ये डायरेक्ट करंट को इंगित करता है। डायरेक्ट करंट मतलब डीसी करंट या दिष्ट धारा। इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें करंट का मान और दिशा परिवर्तित नहीं हो रही है। और यदि यहाँ पर अल्टरनेट करंट होता तो इसके लिए यदि उसकी साइन वेव चलती तो कुछ इस तरीके से चलती, यानी कि यहाँ पर प्लस और यहाँ पर माइनस। तो आप देख सकते हैं कि इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दिष्ट धारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, न्यूट्रल तार में खाली स्थान होता है। पहला ऑप्शन है शून्य विभव, दूसरा ऑप्शन है इकाई विभव, तीसरा ऑप्शन है अधिकतम विभव, चौथा ऑप्शन है न्यूनतम विभव। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जीरो पोटेंशियल या शून्य विभव। न्यूट्रल तार में जो विभव होता है वह शून्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक 10 ओम प्रतिरोधक 5 वोल्ट बैटरी द्वारा संचालित है, स्रोत से होकर बहने वाली धारा है। खाली स्थान। तो यहाँ पर हमें आई का मान ज्ञात करना है। आई बराबर आप देख सकते हैं कि आई बराबर होता है V अपॉन आर. तो आप देख सकते हैं V का मान है 5 और आर का मान है 10, तो यहाँ पर हो जाएगा 0.5 एम्पियर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option D 0.5 ampere. Next question हम देखेंगे। इकाई समय में एक चालक के अनुप्रस्थ काट के माध्यम से बहने वाला कुल चार्ज को खाली स्थान के रूप में जाना जाता है। पहला ऑप्शन है एम्पियर, दूसरा ऑप्शन है रेजिस्टेंस, तीसरा ऑप्शन है वोल्ट, चौथा ऑप्शन है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल या विद्युत विभव। तो आप, आप देख सकते हैं कि जो इकाई समय में किसी चालक के अनुप्रस्थ काट के माध्यम से जो गुजरता है, जो कुल चार्ज होता है, उसको हम एम्पियर बोलते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A ampere. Next question देखेंगे, चित्र में दर्शाए गए टूल की पहचान करें। आप देख सकते हैं ये चित्र है, इसको हमें बताना है कि यह किसका चित्र है। पहला ऑप्शन है ट्राई स्क्वायर, दूसरा ऑप्शन है फाइल, तीसरा ऑप्शन है चीजल, चौथा ऑप्शन है स्टील रूल। तो आप देख सकते हैं यह ट्राई स्क्वायर या जिसे हम गुनिया भी बोलते हैं, इसके द्वारा हम किसी ऑब्जेक्ट की 90 डिग्री चेक करते हैं या कहीं कॉर्नर जो रहता है तो उसको हम देखते हैं कि ये 90 डिग्री पर जॉइंट्स है या कॉर्नर इसका 90 डिग्री पर है या नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सेंटर पंच के बिंदु कोण या पॉइंट एंगल का मान क्या होता है? पहला ऑप्शन है 30 डिग्री, दूसरा ऑप्शन है 60 डिग्री, तीसरा ऑप्शन है 90 डिग्री, चौथा ऑप्शन है 120 डिग्री। तो हम देख सकते हैं कि जो सेंटर पंच होता है या डॉट पंच होता है या प्रिक पंच होता है। सेंटर पंच के लिए हम बात करें, लिख सकते हैं उसको सी, इसको हम लिख सकते हैं डी यानी कि डॉट पंच, और ये होता है हमारा प्रिक पंच यानी कि तीन पंच के यहाँ पर हम बात कर लेते हैं। ये शानदार सी ट्रिक्स है, इसके द्वारा आप किसी भी जो भी पंच होते हैं, जितने भी प्रकार के पंच होते हैं, उनके एंगल आप आसानी से ध्यान रख पाएंगे। आप देख सकते हैं कि सी के बाद क्या आता है, डी आता है, और डी के बाद पी आता है, या आप इससे भी याद रख सकते हैं सी डी पी। तो जो पहले आएगा उसका जो एंगल्स होगा वो ज़्यादा होगा।
तो आप देख सकते हैं कि सेंटर पंच का जो एंगल होता है 90 डिग्री रहता है एवं डॉट पंच उसके बाद आता है तो इससे कम होगा यानी कि 60 डिग्री रहेगा। और इसके बाद हम बात करते हैं प्रिक पंच, तो इसका जो एंगल होगा, पॉइंट्स का जो एंगल होगा वो हो जाएगा 30 डिग्री। तो आप इसकी सहायता से आसानी से तीनों पंच के पॉइंट कोण या पॉइंट्स एंगल को याद कर सकते हैं, यानी कि सेंटर पंच का जो एंगल होगा वो होगा 90 डिग्री। तो इसका राइट आंसर होगा option C 90 degree. Next question देखेंगे, उच्च परिष्कृत वाली सतह बनाने के लिए कौन सी फाइल प्रयोग की जाती है? पहला ऑप्शन है रफ फाइल, दूसरा ऑप्शन है डेड स्मूथ फाइल, तीसरा ऑप्शन है सेकेंड कट फाइल, चौथा ऑप्शन है वास्टर्ड फाइल। यहाँ पर हमें बताना है कि जो हाईली फिनिश्ड सरफेस यानी कि जिस जो सरफेस बहुत ही स्मूथ होती है तो वहाँ पर हम किस फाइल का यूज करते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B dead smooth file. इसके द्वारा हम फाइनली जो हमारी सरफेस को हमें यदि स्मूथ बनाना होता है तो यहाँ पर हम डेड स्मूथ फाइल जो कि बहुत ही स्मूथ है कि इस रेती में बहुत ही स्मूथ कट्स लगे हुए रहते हैं जिसे हम डेड स्मूथ फाइल बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सीट मेटल में डॉली ब्लॉक का उपयोग क्या है? पहला ऑप्शन है सीट मेटल को आकृति प्रदान करना, दूसरा ऑप्शन है सीट मेटल को जोड़ना, तीसरा ऑप्शन है सीट मेटल को पीड़ना, चौथा ऑप्शन है सीट मेटल को चेक करना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो सीट मेटल में डॉली ब्लॉक होता है उसका कार्य होता है सीट मेटल को आकृति प्रदान करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा स्टैक का प्रकार है? पहला ऑप्शन है राउंड बॉटम स्टैक, दूसरा ऑप्शन है हाफ मून स्टैक, तीसरा ऑप्शन है फनल स्टैक्स, चौथा ऑप्शन है ये सभी। तो हम देख सकते हैं कि ये सारे ही स्टैक के प्रकार हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, चित्र में दर्शाए गए तार चालक की पहचान करें। ये जो चित्र में एक चालक दिखाई दे रहा है इसको हमें बताना है कि यह कौन सा कंडक्टर है। पहला ऑप्शन है सिंगल स्टैंडर्ड कंडक्टर, दूसरा ऑप्शन है मल्टी स्टैंड कंडक्टर, तीसरा ऑप्शन है बोथ यानी कि एकल स्टैंड चालक और बहु स्टैंड चालक दोनों, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो आप देख सकते हैं कि जो ये चित्र में दिखाई दे रहा है इसमें बहुत सारे स्टैंडर्ड वायर हैं, तो इसको हम बोल सकते हैं मल्टी स्टैंडर्ड कंडक्टर या बहु स्टैंडर्ड चालक, और ये सिंगल कोर है, तो इसको हम single core multi strand conductor भी बोल सकते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, चित्र में दर्शाए गए तार चालक की पहचान करें। इसमें भी हमें बताना है कि यह किस तरीके का चालक है। तो आप देख सकते हैं कि ये भी कैसा है, इसमें पॉलीकोर, पॉलीकोर है, लेकिन ये भी किस तरीके का है, मल्टी स्टैंड ही वायर है। तो इसका राइट आंसर आप देख सकते हैं क्या हो सकता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा मल्टी स्टैंड कंडक्टर। और इसको वो इसके पहले आप देख रहे थे वह सिंगल कोर था, इसको हम बोल सकते हैं पॉलीकोर। पॉलीकोर का मतलब ये जो सेपरेट वायर जो रहते हैं ये क्या कहलाते हैं, कोर कहलाते हैं। तो इसमें कितने कोर्स हैं, फाइव कोर्स हैं, या हम बोल सकते हैं इसको five cores multi strand conductor या polycore multi strand conductor. Next question देखेंगे, चित्र में दर्शाए गए चीजल का नाम क्या है। जो ये चित्र में एक चीजल दिखाई दे रहा है इसका हमें नाम बताना है। तो आप इसको देख सकते हैं कि ये क्रॉस कट चीजल है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा cross cut chisel. Next question देखेंगे, सोल्डर के लिए किस पदार्थ का उपयोग किया जाता है। पहला ऑप्शन है शुद्ध धातु या मिश्र धातु, दूसरा ऑप्शन है गैर धातु तत्व, तीसरा ऑप्शन है सिंथेटिक तत्व, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो आप देख सकते हैं कि सोल्डर क्या कहलाता है। सोल्डर यानी कि जब हम किसी एक धातु या अन्य धातु को आपस में जोड़ने की प्रक्रिया हमारी क्या कहलाती है, सोल्डरिंग कहलाती है। और सोल्डरिंग में जिस भी अन्य धातु या तीसरी धातु का प्रयोग करते हैं उसको हम सोल्डर बोलते हैं। तो सोल्डर अधिकांशतः मिश्र धातु यानी कि टिन और लेड का एक मिश्र धातु होती है, टिन और लेड की एक मिश्र धातु होती है, या इसको हम शुद्ध धातु का भी सोल्डर बना सकते हैं। तो इसका राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन ए, शुद्ध धातु या मिश्र धातु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, चित्र में दर्शाए गए हस्त औजार की पहचान करें। पहला ऑप्शन है क्रिम्पिंग टूल, दूसरा ऑप्शन है कॉम्बिनेशन प्लायर, तीसरा ऑप्शन है टोंग, चौथा ऑप्शन है फ्लैट नोज प्लायर। तो आप देख सकते हैं कि यह एक क्रिम्पिंग टूल है जिसकी सहायता से हम किसी केबल के एंड वाले सिरे पर कनेक्टर्स जोड़ते हैं, तो उसे हम क्रिम्पिंग भी बोलते हैं। ये क्रिम्पिंग का कार्य करता है। तो यह हमारा हो जाएगा क्रिम्पिंग टूल्स। राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, चित्र में दर्शाए गए हस्त औजारों की पहचान करें। पहला ऑप्शन है वायर स्ट्रिपर, दूसरा ऑप्शन है कॉम्बिनेशन प्लायर, तीसरा ऑप्शन है क्रिम्पिंग टूल, चौथा ऑप्शन है फ्लैट नोज प्लायर। तो आप देख सकते हैं यह वायर स्ट्रिपर है। इसकी सहायता से हम किसी भी वायर या केबल का इंसुलेशन हटाते हैं या इंसुलेशन छीलते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा option A wire stripper. Next question देखेंगे, निम्न में से किस जोड़ में दो या दो से अधिक केबल को आपस में जोड़ना शामिल नहीं है? यानी कि हमें इस जॉइंट का नाम बताना है जिसमें हम दो या दो से अधिक केबलों को आपस में नहीं जोड़ते हैं। पहला ऑप्शन है पॉट एंड, दूसरा ऑप्शन है स्ट्रेट थ्रो, तीसरा ऑप्शन है टी जॉइंट, चौथा ऑप्शन है वाई जॉइंट। तो आप देख सकते हैं इन तीनों जॉइंट्स में हमें दो या दो से अधिक केबल को जॉइंट्स करना होता है। ये हमारा पॉट एंड है, यानी कि जो एंड, जो केबल का जो एंड रहता है उस पर हम जॉइंट्स कर देते हैं, तो वहाँ किसी दूसरी केबल का हम जॉइंट नहीं बनाते। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A pot end. Next question देखेंगे, तार का एक छोटा पतला टुकड़ा जो अत्यधिक विद्युत प्रवाह या बहने से गर्म होकर पिघल जाता है उसे क्या कहा जाता है? तो हम देख सकते हैं कि जिसमें धारा के एक के निश्चित मान से अधिक धारा जब उसमें से जाती है तो वह गर्म होकर जल जाता है, वह कहलाता है फ्यूज। फ्यूज के जल जाने से जो हमारा सर्किट होता है वो क्या हो जाता है, सुरक्षित हो जाता है। तो फ्यूज हमारे एक सेफ्टी डिवाइस भी कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, फ्यूज का चयन खाली स्थान पर आधारित है। पहला ऑप्शन है स्थिर लोड, दूसरा ऑप्शन है अस्थिर लोड, तीसरा ऑप्शन है स्थिर लोड और अस्थिर लोड दोनों, चौथा ऑप्शन है ना ही स्थिर लोड और ना ही अस्थिर लोड। तो हमें पता है कि जब हम फ्यूज का चयन करते हैं तो हम दोनों प्रकार के लोड को ध्यान में रखकर फ्यूज का चयन करते हैं, चाहे वो स्थिर लोड हो या अस्थिर लोड हो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, स्थिर लोड और अस्थिर लोड दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इंटरमीडिएट स्विच में टर्मिनल होते हैं। इसमें हमें बताना है कि जो इंटरमीडिएट स्विच होते हैं उसमें कितने टर्मिनल्स होते हैं। तो सर्वप्रथम आपको इंटरमीडिएट स्विच का सिंबल बनाना आना चाहिए। तो ये हमारा जो है इंटरमीडिएट स्विच का सिंबल है। तो आप देख सकते हैं इसमें कितने टर्मिनल्स हैं, एक, दो, तीन, चार। तो आप देख सकते हैं कि जो इंटरमीडिएट स्विच होता है उसमें कितने टर्मिनल्स होते हैं, चार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसके टर्मिनल कितने होंगे, चार। और इस इंटरमीडिएट स्विच का यूज हम वहाँ पर करते हैं जब हमें एक लैंप को तीन स्थानों से कंट्रोल करना होता है, तो हम वहाँ पर इंटरमीडिएट स्विच लगाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, घरेलू इंस्टॉलेशन में मुख्य या शाखा सर्किट को नियंत्रित करने के लिए मुख्य स्विच के रूप में निम्न में से किस स्विच का प्रयोग किया जाता है? पहला ऑप्शन है डबल पोल स्विच, दूसरा ऑप्शन है single pole one way switch, तीसरा ऑप्शन है single pole two way switch, चौथा ऑप्शन है इंटरमीडिएट स्विच। तो हम देख सकते हैं कि जब भी हम किसी घरेलू इंस्टॉलेशन में मेन सर्किट कर मेन सर्किट को नियंत्रित करते हैं वहाँ पर हम डीपी लगाते हैं, जिसे हम बोलते हैं डबल पोल स्विच, जिसके द्वारा हम फेज और न्यूट्रल दोनों को एक साथ कंट्रोल करते हैं। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा option A, double pole switch. Next question देखेंगे, भू प्रतिरोध को इस प्रकार तैयार किया जाना चाहिए कि हमें बताना है कि जो ग्राउंड का रेजिस्टेंस होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए। पहला ऑप्शन है भू प्रतिरोध यथासंभव कम से कम हो, दूसरा ऑप्शन है भू प्रतिरोध यथासंभव अधिक से अधिक हो, तीसरा ऑप्शन है भू प्रतिरोध सदैव शून्य होना, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो ग्राउंड का रेजिस्टेंस हो वो कम से कम होना चाहिए, तभी हमारा ग्राउंड या अर्थिंग काम करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ट्रांसमिशन लाइन द्वारा किस प्रकार की अर्थिंग का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पर हमें बताना है कि जो ट्रांसमिशन में जो अर्थिंग की जाती है वह किस प्रकार से की जाती है। पहला ऑप्शन है प्लेट अर्थिंग, दूसरा ऑप्शन है रॉड अर्थिंग, तीसरा ऑप्शन है स्ट्रिप अर्थिंग, चौथा ऑप्शन है ये सभी। तो आप देख सकते हैं जो भी ट्रांसमिशन लाइन में जो अर्थिंग की जाती है वह स्ट्रिप अर्थिंग की जाती है। स्ट्रिप का मतलब पत्ती, वहाँ पर हम जीआई की स्ट्रिप लगाकर अर्थिंग करते हैं। प्लेट अर्थिंग और रॉड अर्थिंग आप देख सकते हैं कि प्लेट अर्थिंग वहाँ पर करते हैं जहाँ पर नमी अधिक होती है, वहाँ पर हम प्लेट अर्थिंग करते हैं। रॉड अर्थिंग भी हम जहाँ पर नमी रहती है या सूखा वाले क्षेत्र में, दोनों जगह रॉड अर्थिंग का हम प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, आमतौर पर ग्राउंडिंग खाली स्थान के लिए प्रदान की जाती है। पहला ऑप्शन है उपकरणों की सुरक्षा के लिए, दूसरा ऑप्शन है संचालन कर्मियों की सुरक्षा के लिए, तीसरा ऑप्शन है उपकरणों की सुरक्षा के लिए और ऑपरेटिंग कर्मियों की सुरक्षा दोनों के लिए, चौथा ऑप्शन है उपकरणों की शीतलन के लिए। तो आप देख सकते हैं कि जो ग्राउंडिंग या अर्थिंग की जाती है वह उपकरणों और जो भी कर्मी रहते हैं उन दोनों की सुरक्षा के लिए ही ग्राउंडिंग या अर्थिंग की जाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मिट्टी में नमी की मात्रा पृथ्वी को भू प्रतिरोध को कैसे प्रभावित करती है? पहला ऑप्शन है बढ़ाती है, यानी कि जो यदि किसी मिट्टी में नमी रहेगी तो वह प्रतिरोध को क्या करेगी, घटाएगी।
तीसरा ऑप्शन है कोई प्रभाव नहीं पड़ता, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यदि यहाँ पर यदि मिट्टी पर नमी अधिक रहेगी तो वह भू रेजिस्टेंस को घटा देगी, यदि नमी नहीं रहेगी तो वह क्या करेगी, भू या जो अर्थ का रेजिस्टेंस है वो बढ़ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अर्थिंग प्रतिरोध को कैसे कम किया जाता है। पहला ऑप्शन है पानी डालकर, दूसरा ऑप्शन है अर्थिंग प्लेट का क्षेत्रफल घटाकर, तीसरा ऑप्शन है कई अर्थिंग को श्रेणी संयोजन द्वारा, चौथा ऑप्शन है अर्थिंग प्लेट की गहराई को कम करके। तो हम देख सकते हैं कि जब हमें अर्थिंग का प्रतिरोध को घटाना होता है तो हम उस अर्थिंग पर पानी डालते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन पहला, पानी डालकर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकरों को अब आमतौर पर खाली स्थान कहा जाता है। पहला ऑप्शन है आर सी सी बी, जिसका फुल फॉर्म होता है रेसिडुअल करंट सर्किट ब्रेकर। दूसरा ऑप्शन है ई एल सी बी यानी कि अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर। तीसरा ऑप्शन है एम सी बी यानी मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। चौथा ऑप्शन है एम सी सी बी यानी कि मोल्डेड केस सर्किट ब्रेकर। तो आप देख सकते हैं कि आजकल हम ई एल सी बी को आर सी सी बी के नाम से भी जानते हैं, उसको हम रेसिडुअल करंट सर्किट ब्रेकर भी बोलते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन पहला आर सी सी बी, जो कि हमें अर्थिंग या जो ग्राउंड फॉल्ट आता है तो उससे सुरक्षा प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अर्थ फॉल्ट से सुरक्षा प्रदान करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सुरक्षा उपकरण का प्रयोग किया जाता है? पहला ऑप्शन है ई एल सी बी, दूसरा ऑप्शन है ट्रांसफार्मर, तीसरा ऑप्शन है रेक्टिफायर, चौथा ऑप्शन है अल्टरनेटर्स। तो आप देख सकते हैं इसमें से सिर्फ ई एल सी बी ही हमारा सेफ्टी डिवाइस या सुरक्षा उपकरण है। ट्रांसफार्मर आप देख सकते हैं कि जो एक सर्किट से दूसरे सर्किट में हमारे पावर को ट्रांसफ़र करता है या फिर हमारे वोल्टेज को स्टेप अप या स्टेप डाउन करता है, वह ट्रांसफार्मर कहलाता है। रेक्टिफायर, रेक्टिफायर वह युक्ति है जो एसी को डीसी में रेक्टिफाई करती है। और हम देख सकते हैं कि अल्टरनेटर का काम है जो यांत्रिक ऊर्जा को एसी वैद्युतिक ऊर्जा में परिवर्तन करे, वह हमारा क्या कहलाता है, अल्टरनेटर कहलाता है। तो आप देख सकते हैं कि इसका राइट आंसर हो जाएगा ई एल सी बी यानी कि earth leakage circuit breaker. Next question देखेंगे, इलेक्ट्रोलिसिस में कौन सा नियम लागू होता है? तो हमें पता है कि जो इलेक्ट्रोलिसिस का जो नियम है उसे फेराडे ने दिया था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, फेराडे का नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक सेल की क्षमता को खाली स्थान में मापा जाता है। पहला ऑप्शन है एम्पियर, दूसरा ऑप्शन है एम्पियर घंटा, तीसरा ऑप्शन है वॉट, चौथा ऑप्शन है वाट घंटा। तो आप देख सकते हैं कि जो ये कोई भी सेल होता है या बैटरी होता है उसकी जो क्षमता है हम ए एच में दर्शाते हैं, ए एच में मापते हैं। ए एच का मतलब एम्पियर घंटा। आपने देखा होगा कि जो मोबाइल्स होते हैं तो उसकी बैटरी में लिखा रहता है कि चार हज़ार एम ए एच यानी कि मिली एम्पियर आवर। तो आप देख सकते हैं कि जो जितनी भी सेल या बैटरी होती है उनकी दक्षता हम ए एच में ही मेजर करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक लेड एसिड सेल में हाइड्रोजन खाली स्थान पर मुक्त होती है। तो हमें पता है कि जो लेड एसिड सेल होते हैं उसमें हाइड्रोजन ऋणात्मक प्लेट पर ही मुक्त होती है। तो इसका राइट आंसर होगा हमारा option A negative plates. Next question देखेंगे, एक सौर पैनल से धारा खाली स्थान द्वारा बढ़ाया जाता है। पहला ऑप्शन है सौर सेल के श्रेणी में जोड़ना, दूसरा ऑप्शन है सौर सेल के साथ श्रेणी में N I C D S cell का उपयोग करना, तीसरा ऑप्शन है सौर सेल को समानांतर में जोड़ना, चौथा ऑप्शन है सौर सेल के साथ श्रेणी में लेड एसिड सेल का उपयोग करना। तो आप देख सकते हैं कि जब भी हम किसी बैटरी या सेल को श्रेणी में जोड़ते हैं तो उसका वोल्टेज बढ़ जाता है। मान के चलिए कि ये हमारे सेल हैं, ये हमारे सेल हैं, यदि हम इन सेल को इस तरीके से श्रेणी में जोड़ते हैं, यदि ये दो दो वोल्ट के सेल हैं, प्रत्येक का मान है दो वोल्ट दो वोल्ट, तो इनका वोल्टेज कितना हो जाएगा, बढ़ जाएगा, यानी कि छः वोल्ट रहेगा और करंट हमारा क्या रहेगा, फिक्स ही रहेगा। और यदि हम किसी भी सेल को समानांतर क्रम में कुछ इस तरीके से जोड़ते हैं, ऐसा करके इनको हम, ये प्लस हो गया, ये माइनस, ये प्लस और ये माइनस, इस तरीके से यदि हम इनको पैरेलल में जोड़ते हैं तो इनका जो वोल्टेज है, यदि ये दो वोल्ट हैं, ये भी दो वोल्ट हैं, तो इसका वोल्टेज दो रहेगा और करंट का मान बढ़ जाएगा। तो सीधे शब्दों में हम बोल सकते हैं कि जो यदि हम किसी सेल या बैटरी को श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं तो वह सीधे ही उसका वोल्टेज जुड़ जाता है और करंट का मान कितना रहता है, फिक्स ही रहता है। और यदि हम सेलों को समानांतर क्रम में जोड़ते हैं तो उसमें करंट का मान बढ़ जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सेलों को समानांतर क्रम में जोड़ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, स्टोरेज सेल की क्षमता खाली स्थान में व्यक्त की जाती है। तो आप देख सकते हैं इसका पहला ऑप्शन है एम्पियर घंटा, दूसरा ऑप्शन है किलोवाट घंटा, तीसरा ऑप्शन है किलोवाट एम्पियर, चौथा ऑप्शन है सेकेंड। तो आप देख सकते हैं कि कोई भी स्टोरेज सेल हो या कोई सी बैटरी हो, इन सभी की क्षमता हम काय में देखते हैं, एम्पियर घंटा, जैसा कि हम पहले क्वेश्चन में भी बता चुके हैं। ए एच, इसे हम यहाँ क्या बोल सकते हैं, ए एच यानी कि एम्पियर घंटा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ट्रांसफार्मर खाली स्थान के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो हमें पता होना चाहिए कि जो ट्रांसफार्मर होता है वह म्यूचुअल इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है।
अन्योन प्रेरण। अन्योन प्रेरण के सिद्धांत पर ट्रांसफार्मर कार्य करता है। यदि हम ट्रांसफार्मर की एक कॉइल में एसी सप्लाई देते हैं तो दूसरी कॉइल में ईएमएफ जनरेट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अल्टरनेटर निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर आधारित है? पहला ऑप्शन है फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर, दूसरा ऑप्शन है ओम का नियम, तीसरा ऑप्शन है एम्पियर के नियम, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो हमें पता है कि जो अल्टरनेटर्स या जनरेटर्स होते हैं वह फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक सिंगल फेज एसी सर्किट में पावर निम्नलिखित में से कौन सा गणितीय समीकरण द्वारा प्रदर्शित किया जाता है? तो आप देख सकते हैं कि यदि हमें यहाँ पर पावर के लिए फॉर्मूला देखना है तो P बराबर होता है V I cos phi, P बराबर होता है हमारा V I cos phi, या इसे हम ई आई कॉस फाई भी बोल सकते हैं। ई मतलब भी ई एम यानी कि वोल्ट, और V मतलब भी वोल्ट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, V I cos phi या E I cos phi. Next question देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा मल्टीमीटर का एक प्रकार है? पहला ऑप्शन है एनालॉग प्रकार, दूसरा ऑप्शन है डिजिटल प्रकार, तीसरा ऑप्शन है एनालॉग और डिजिटल दोनों प्रकार, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो आप देख सकते हैं कि मल्टीमीटर दोनों ही प्रकार के होते हैं, चाहे वो एनालॉग हो या डिजिटल। एनालॉग का मतलब जिसमें पॉइंटर लगा रहता है कि पॉइंटर रीडिंग बताता है, और डिजिटल में उसमें जो रीडिंग आती है डिजिटल फॉर्म में आती है, न्यूमेरिकल फॉर्म में आती है, तो वह डिजिटल प्रकार का मल्टीमीटर कहलाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एनालॉग और डिजिटल दोनों प्रकार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मेगर में कितने टर्मिनल्स होते हैं? पहला ऑप्शन है दो, दूसरा ऑप्शन है तीन, तीसरा ऑप्शन है चार, चौथा ऑप्शन है पाँच। तो आप देख सकते हैं कि मेगर में दो टर्मिनल्स होते हैं, एक होता है ई और एक होता है एल। ई का मतलब अर्थ या ग्राउंड और एल का मतलब लाइव वायर। तो इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें दो कंडक्टर्स, तो आप देख सकते हैं कि इसमें दो टर्मिनल्स होते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। और आप देख सकते हैं कि जो मेगर रहता है वह हमें हमेशा मेगा ओम में ही किसी भी इंसुलेशन जो रेजिस्टेंस होता है उसको मेजर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक पीरियोडिक वेव की आवृत्ति को सीधे मापने के लिए उपयोग किए जाने वाले उपकरण का नाम क्या है? पहला ऑप्शन है ऑस्किलोस्कोप, दूसरा ऑप्शन है रेडियो फ्रिक्वेंसी जनरेटर, तीसरा ऑप्शन है फ्रिक्वेंसी मीटर या काउंटर, चौथा ऑप्शन है ऑडियो आवृत्ति जनरेटर। तो आप देख सकते हैं कि जो पीरियोडिक वेव की आवृत्ति को सीधे ही माप दे तो वह कहलाता है फ्रिक्वेंसी मीटर।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C frequency meter. Next question देखेंगे, घरों में वायरिंग सामान्यतः खाली स्थान में की जाती है। पहला ऑप्शन है समानांतर क्रम, दूसरा ऑप्शन है श्रेणी क्रम, तीसरा ऑप्शन है मिश्रित क्रम, चौथा ऑप्शन है समानांतर क्रम और श्रेणी क्रम। तो आप देख सकते हैं कि जो भी घरों में वायरिंग की जाती है वो हमेशा समानांतर क्रम में की जाती है। समानांतर क्रम का मतलब फेज और न्यूट्रल यदि यहाँ पर है तो हमें हर एक लोड पर सेपरेट फेज और न्यूट्रल इस तरीके से देना होगा। यदि यहाँ पर हम दूसरा भी लैंप या कोई लोड लगाते हैं तो इसके लिए भी हम सेपरेट फेज और न्यूट्रल कुछ इस तरीके से देंगे, जिससे कि इन पर पूरा का पूरा वोल्टेज मिले। मान के चलिए कि हमारे घरों में 240 वोल्ट की सप्लाई आ रही है तो सभी को 240 वोल्ट मिलेगा। यदि हम इन दोनों लैंप को श्रेणी क्रम में जोड़ देंगे तो इनका जो वोल्टेज होगा वो डिवाइड हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पैरेलल या समानांतर क्रम में। तो हमें याद रखना है कि जो हमारे घरों में जो वायरिंग होती है वो हमेशा समानांतर क्रम में की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वायरिंग का प्रकार निम्नलिखित में से किस पर निर्भर करता है? पहला ऑप्शन है स्थान और उपभोक्ताओं का बजट, दूसरा ऑप्शन है स्थायित्व और लागत, तीसरा ऑप्शन है सुरक्षा और दिखावट, चौथा ऑप्शन है ये सभी। तो आप देख सकते हैं कि जो वायरिंग का प्रकार है इन सभी पर निर्भर करता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, खाली स्थान वायरिंग केवल अस्थायी स्थापना के लिए उपयुक्त होती है। पहला ऑप्शन है क्लीट, दूसरा ऑप्शन है आरटीएस, तीसरा ऑप्शन है मेटल, चौथा ऑप्शन है पीवीसी केपिंग। तो आप देख सकते हैं कि जो अस्थायी वायरिंग है वह है क्लीट वायरिंग। क्लीट वायरिंग में यहाँ पर हम किसी पीवीसी या लकड़ी की क्लीट लगा देते हैं और इसके ऊपर से हम ओपन ही वायर को इस तरीके से लेकर जाते हैं। तो यह एक प्रकार की अस्थायी वायरिंग कहलाती है और ये सभी जो वायरिंग है ये स्थायी वायरिंग के अंतर्गत आती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, चार ओम के दो प्रतिरोध को श्रेणी क्रम में संयोजित किया जाता है तो क्या होगा? यह हमें बताना है कि यदि हम चार ओम के दो प्रतिरोध को श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा। पहला ऑप्शन है बढ़ेगा, दूसरा ऑप्शन है घटेगा, तीसरा ऑप्शन है अपरिवर्तित रहेगा, चौथा ऑप्शन है चार गुना घटेगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। यदि हम किसी भी रेजिस्टेंस को श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं तो उसका रेजिस्टेंस क्या होता है, बढ़ जाता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, बढ़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वायरिंग के संदर्भ में पीवीसी से क्या तात्पर्य है? यहाँ पर हमें पीवीसी का फुल फॉर्म बताना है, तो हमें इसका फुल फॉर्म पता है। इसका फुल फॉर्म होता है पॉलीविनाइल क्लोराइड। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पॉलीविनाइल क्लोराइड। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इस वीडियो को लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे।